Hey everyone, welcome back to my YouTube channel English with Aadi. तो फ्रेंड्स, आज हम कुछ इस तरह से सेंटेंस स्ट्रक्चर बात करेंगे, जैसे कि अगर मेरा बस चले तो मैं उसे सबक सिखा दूं, अगर मेरा बस चले तो मैं उसे यहाँ न आने दूं, अगर मेरा बस चले तो मैं यह काम दो दिन में कर दूं। तो फ्रेंड्स, इस तरह की स्ट्रक्चर कैसे बनती है, चलिए देखते हैं। एक स्ट्रक्चर होती है हमारे पास, if I have my way I will plus verb की first form. If I have my way मतलब होता है अगर मेरा बस चले, ठीक है। विल आपको लगाना है क्योंकि आपका रिजल्ट आना है, फ्यूचर में आएगा रिजल्ट। जैसे कि आप फ्यूचर में रिजल्ट आना है, जैसे कि अगर मेरा बस चले तो मैं उस सबक सिखा दूं, तो आप इसको इंग्लिश बोलिए, if I have my way I will teach him a lesson. Teach a lesson मतलब सबक सिखाना, तो if I have my way I will teach him a lesson. एक और एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि अगर मेरा बस चले तो मैं वहाँ कभी ना जाऊँ, if I have my way I will never go there. Will का यूज इसलिए कर रहे हैं क्योंकि फ्यूचर में रिजल्ट की बात हो रही है, बट रिजल्ट आ नहीं रहा, रिजल्ट फ्यूचर की बात हो रही है। अगर फ्यूचर में करे वो ऐसा काम तो विल का यूज कर रहा है। अगर मेरा बस चले तो मैं उसे यहाँ ना आने दूँ, तो if I have my way I will not let him come here. बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर देखिए जैसे कि अगर मेरा बस चले तो मैं तुम सभी को छुट्टी दे दूँ, तो आप बोलिए if I have my way I will grant a leave to all of you, ठीक है। और इस तरह सेंटेंस स्ट्रक्चर भी आप बोलते हैं कई बार, जैसे अगर मेरा बस चलता तो मैं ये काम करता, ठीक है। इसको बनाने के लिए आपको क्या करना है, हैव की जगह तो आपको हैड कर देना है और वुड की विल की जगह वुड कर देना है, ठीक है। ये पास्ट में गया, अब अब पास्ट में रिजल्ट आता है नहीं आता उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। अब एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि अगर मेरा बस चलता तो मैं उसकी मदद करता, तो if I had my way I would help her, ठीक है। If I had my way I would help her. Example देखिए और जैसे कि अगर मेरा बस चलता तो मैं वहाँ जाता, तो if I had my way I would go there, ठीक है। If I had my way I would go there. यदि मेरा बस चलता तो मैं तुमसे रोजाना दो घंटे बात करता, if I had my way I would talk to you for two hours every day, ठीक है। यहाँ पर चलता तो मैं वह काम करता, ध्यान करिएगा हैड और वुड का यूज़ करना है, ठीक है। और एक और स्ट्रक्चर देखिए, जैसे कि यदि मेरा बस चलता तो मैं उसे सबक सिखा दिया होता। अब यहाँ पे रिजल्ट भी आ गया है, यहाँ पे रिजल्ट भी आ गया है, सबक सिखा दिया होता, ठीक है। यहाँ पे वुड have plus verb की थर्ड फॉर्म लगानी है आपको। एग्जाम्पल देखिए जैसे कि if I had my way I would have taught him a lesson, verb की थर्ड की फॉर्म लगा दी है, I would have taught him a lesson, सिखा दिया होता, रिजल्ट भी आ गया यहाँ पे। जैसे कि अगर मेरा बस चलता तो मैं उसको दांत तोड़ दिए होते, तो आप बोलिए if I had my way I would have broken his teeth, ठीक है। यहाँ पे would have broken his teeth third form लगा के आप सेंटेंस बनाना है। I hope आपको ये सेंटेंस समझ में आ गए होंगे। समझ में आ गए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। आगे आपको इस तरह की वीडियो।